Hello everyone, welcome to my channel. आज हम सुनेंगे गाज माता व्रत की कथा। गाज माता का व्रत भाद्रपद मास में किसी भी शुभ दिन देखकर किया जाता है। इस व्रत को करने से कुल में वृद्धि होती है, परिवार में एकता, अन्न, धन, सुख और संपत्ति के भंडार सदैव भरे रहते हैं। इस व्रत में कुल देवता का पूजन किया जाता है। श्रद्धा भक्ति से विधिवत गाज माता का व्रत करने अथवा कथा सुनने से मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। संतान की मंगल कामना के लिए घर की महिलाएं ये व्रत करती हैं। तो चलिए फिर कथा सुनना प्रारंभ करते हैं। एक समय की बात है, किसी राज्य में एक राजा एवं रानी रहा करते थे। उनके पास सभी सुख सुविधाएं थीं, लेकिन संतान न होने के कारण वे दुखी रहते थे। किसी विद्वान के कहने पर रानी ने गाज माता से प्रार्थना की कि हे गाज माता, किसी तरह से मेरा गर्भ ठहर जाए तो मैं तेरा श्रृंगार करूंगी। माँ की कृपा से ऐसा ही हुआ, रानी का गर्भ ठहर गया, मगर वह गाज माता का श्रृंगार करना भूल गई। इससे गाज माता क्रोधित हो गई तथा रानी को याद दिलाने के लिए बड़ी जोर की आंधी एवं तूफान आया, जिससे पालने में सो रहा राजकुमार पालने सहित उड़कर एक भील के घर आ गया। संयोगवश उस भील के पास ना तो धन था और ना ही उनके संतान थी। जंगल से घास काटकर लाना तथा उनकी बिक्री करना ही उस भील भीलनी की दिनचर्या थी। जब उस दिन भील जंगल से घास काटकर घर पहुंचा तो पालने में लड़का देखकर बेहद खुश हुआ तथा उसका लालन पोषण ठीक से करने लगा। राजा के राज्य में एक धोबी था जो राजा तथा भील दोनों के वस्त्रों की धुलाई किया करता था। जब वह राजा के कपड़े लेने राजमहल पहुंचा तो वहां हो हल्ला मच चुका था। उसने किसी से शोरगुल का कारण पूछा तो पता चला राजकुमार को गाज माता उड़ाकर ले गई हैं। तभी धोबी तपाक से बोला, राजन, आपका पुत्र भील के घर पालने में सो रहा है। तब राजा ने अपने आदमियों को उस भील को लाने के लिए भेजा। राजा ने भील से अपने राजकुमार के उसके घर पहुंचने का कारण पूछा तो भील बोला, महाराज, मैं गाज माता का व्रत रखता हूँ, उन्हीं की कृपा से मुझे यह संतान मिली है। तभी रानी ने राजा को अपनी पुरानी बात याद दिलाई। हमने पुत्र प्राप्ति के लिए गाज माता के श्रृंगार का संकल्प किया था। हमें पुत्र रत्न की प्राप्ति करने के बाद इसे करने में भूल हो गई थी, इस कारण हमारा बेटा भील के घर चला गया। रानी ने गाज माता से पुनः विनती की कि हे गाज माता, मैंने जितने श्रृंगार करने को कहा है तो मैं वो सभी करूंगी, हमें अपना पुत्र वापस ला दीजिए। इस तरह गाज माता की कृपा से उस राजा तथा भील दोनों को पुत्र मिला। गाज माता का व्रत रखकर कथा सुनने से सभी को राजा तथा भील की तरह पुत्र तथा धन की प्राप्ति होती है। बोलिए गाज माता की जय। आपको हमारी यह कथा कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। धन्यवाद।